गाइस आज हम रिव्यू करने वाले हैं Himalaya purifying neem face wash versus Himalaya men pimple clear neem face wash का। आज आपको बताएंगे इन दोनों में कौन सा face wash आपके चेहरे से एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम को ठीक कर पाएगा और आपके चेहरे को गोरा बनाएगा और किस स्किन टाइप को कौन सा face wash यूज़ करना चाहिए। आज इन दोनों ही face wash के बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलो मेरा टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज आप देख सकते हैं मेरे पास आज himalaya के दो काफ़ी पॉपुलर face wash हैं। एक मेरे पास Himalaya purifying neem face wash और दूसरा है Himalaya men pimple clear neem face wash. तो सबसे पहले हम इन दोनों ही face wash के प्राइस की बात कर लेते हैं। Himalaya purifying neem face wash का फिफ्टी एम एल का पैक आपको मिल जाएगा एट्टी रुपीज़ में। वहीं Himalaya men pimple clear neem face wash का फिफ्टी एम एल का पैक आपको मिलने वाला है नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। Himalaya men pimple clear neem face wash आपको थोड़ा महंगा पड़ने वाला है compare to Himalaya purifying neem face wash. और गाइस अब बात कर लेते हैं इन दोनों face wash के बेनिफिट्स की। ये दोनों ही face wash चेहरे से एक्ने पिंपल्स को कंट्रोल करने का क्लेम करते हैं और ये बिल्कुल सही है। अगर आपके फेस पे हल्के फुल्के एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आप Himalaya men pimple clear neem face wash try कर सकते हो, क्योंकि हल्के फुल्के एक्ने पिंपल्स को ये face wash काफ़ी अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। लेकिन अगर आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो मुझे नहीं लगता कि ये face wash पूरी तरह आपके फेस से एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम को कंट्रोल कर पाएगा। अगर आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो इस केस में आपको Himalaya purifying neem face wash use करना चाहिए। बात करें इन दोनों face wash की और बेनिफिट की, अगर आपकी काफ़ी ज़्यादा ऑयली स्किन है तो ये दोनों ही face wash स्किन से एक्सेसिव ऑयल को काफ़ी अच्छे से निकाल देते हैं और स्किन को चार से पाँच घंटों तक ऑयल फ्री बनाए रखते हैं। ऑयल कंट्रोल करने के मामले में मुझे इन दोनों ही face wash का ऑलमोस्ट सेम सा ही रिजल्ट देखने को मिला है। बात करें कि इन दोनों में किस स्किन टाइप को कौन सा face wash यूज़ करना चाहिए, तो मैं आपको बता दूं कि ये दोनों ही face wash normal to oily skin वाले वाले काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। लेकिन अगर आपकी ऑलरेडी ड्राई स्किन है तो इन दोनों ही face wash को यूज़ करने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इन face wash को यूज़ करने के बाद ये face wash स्किन को और ज़्यादा ड्राई कर देते हैं। बाकी नॉर्मल टू ऑयली स्किन वालों के लिए ये face wash काफ़ी अच्छी रहने वाले हैं। और Himalaya purifying neem face wash को मेंस और वुमेंस दोनों ही यूज़ कर सकते हैं, जबकि Himalaya men pimple clear face wash केवल मेंस के लिए होता है। तो चलिए जब मैं आपको इन दोनों face wash का टेक्सचर भी दिखा देता हूँ। देख लेते हैं कि दोनों face wash किस तरह की कंसिस्टेंसी के साथ में आते हैं। आप देख सकते हैं ये दोनों ही face wash gel type consistency के साथ में आते हैं और आप देख सकते हैं ये Himalaya men pimple clear face wash का टेक्सचर है और ये Himalaya purifying neem face wash का टेक्सचर है। एंड गाइस अब बात कर लेते हैं इन दोनों face wash को यूज़ करने के सही तरीके के बारे में। चाहे आप Himalaya men pimple clear face wash use करते हो या फिर आप Himalaya purifying neem face wash use करते हो, आपको इन दोनों ही face wash को एवरीडे दो टाइम यूज़ करना चाहिए, एक बार मॉर्निंग में और एक बार इवनिंग में, तभी आपको इन दोनों face wash का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और वीडियो के लास्ट में बात कर लेते हैं कि आपको इन दोनों में कौन सा face wash यूज़ करना चाहिए। अगर आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आपको Himalaya purifying neem face wash use करना चाहिए। और अगर आपके फेस पे हल्के फुल्के एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है और आप उन्हें जल्दी से ख़त्म करना चाहते हो तो आपको Himalaya men pimple clear neem face wash try करना चाहिए, क्योंकि ये फेस वॉश कम टाइम में अपना इफेक्ट शो करता है। सो गाइस यही था इस Himalaya purifying neem face wash versus Himalaya men pimple clear neem face wash का कंप्लीट रिव्यू। गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।